भारत में बन रही करोना वैक्सीन का ट्राइल पंचाब के तीन सरकारी मेडिकल कॉल्जों में किया जाएगा समाचार एज़ेंसी द्वारादी के जानकारी के मताबिक भारत बायोटिक और इंटियन कॉंसिल अफ मेडिकल रिसर्च द्वारा त्यार की जा रहे इस वैक्सिन का तीसरे फेस का ट्राइल पंजाब के मेडिकल तीन कॉल्चर में होगा। ट्राइल की शुरुआत 15 अक्टूबर से की जा सकती है। पंजाब सिरकार ने इसकी चानकारी दी है। भारत बायोटिक ने पहले फेस में 12 शहरों में वैक्सिन के ट्राइल किये। इस दौरान इसमें 375 लोगों ने हिस्सा लिया। बतादे कि भारत में इस वक्त तीन वैक्सिन पर काम चल रहा है। गुजरात की कंपनी जाइडस, कैडिला, हेल्फ केर लिम्टेड और सीरम इंस्टिटूट पूने द्वारा क्लीनिकल ट्राइल पहले ही शुरू कर चुकी है। सीरम इंस्टिटूट ब्रिटेन के ऑक्सपोर युनिवर्स्टी की तरफ से त्याल किये जा रही वैक्सिन की ट्राइल भारत में कर रहा है। पंजाब के मुखमंत्री कैप्टन अमरिंद्र सिंग ने मेडिकल एजूकीशन एंड रिसर्च विभागदी कारियों को ट्राइल की दौरान हर साबधानी के सकती के साथ पालन की हिदायती है। उन्होंने कहा कि वैक्सिन के ट्राइल के लिए प्रतिभाग्यों की सहमती लास्मी होगी। उन्होंने इस बारे में पूरी जानकारी देने के अलावा इसे संभावित नतीजों वखत्रों से अफ़कत कराए बिना ट्राइल में शामिल ना किया जए। कैप्टन ने कहा कि भारत बायोट्रिक लिम्टेड ने कुछ तिन पहले राजिसरकार के साथ संपर किया था ट्रायल में हिस्सा लेने वाले के लिए किसी भी अप्रिय घटना या प्रभाव या मौत के मामले में 75 लाख रुपे का विमा कवर किया जाएगा कि अप्राइब था था जाएगा झाल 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 झाल